CBSE worldz में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम class 6 maths का चैप्टर 9 जिसका नाम है डाटा हैंडलिंग, उसकी exercise 9.2 डिस्कस करेंगे। इसमें पहला क्वेश्चन है, total number of animals in 5 villages are as follows. तो 5 गांव हैं, उसमें कितने एनिमल्स हैं ये आपको दिया हुआ है। Prepare a pictograph of these animals using one symbol. तो ये इस तरह सर्किल बना के उसमें क्रॉस ये सिंबल आपको यूज करना है टू रिप्रेजेंट 10 एनिमल्स, यानी 10 एनिमल के लिए आपको एक सिंबल ये बनाना है। And answer the following questions. फिर बनाने के बाद जो नीचे क्वेश्चन है उसका आंसर देना है। तो पहले हम बना लेते हैं। तो इस तरह से टेबल बना लेना है। पहले कॉलम में आपको विलेजेस लिख लेना है, फिर दूसरे कॉलम में आपको नंबर ऑफ एनिमल्स लिख लेना है, और फिर साइड में सिंबल क्या रिप्रेजेंट कर रहा है ये बता देना है कि ये जो सिंबल है इसका मतलब है 10 एनिमल्स। तो विलेजेस के अंडर में आपको विलेज के नाम लिख लेना है A B C D E. अब देखो village A के अंदर 80 एनिमल्स हैं। 10 एनिमल के लिए हम एक सिंबल बनाएंगे ये वाला, तो 80 के लिए 10 एट ज़ा एट्टी, यानी 8 बार ये वाला सिंबल बनाएंगे। तो बना लेते हैं। तो ये 8 सिंबल हमने बना लिया, जहां एक सिंबल का मतलब 10 है, तो ये टोटल आपका 80 हो गया। बी में देखो 120 है, 120 का मतलब 12 मल्टीप्लाई बाई 10। अब 10 के लिए सिंबल हमारा ये है, यानी 12 बार हमको ये वाला सिंबल बनाना है, तो ये हमने बना दिया। इसी तरीके से सी का बना लेंगे। देखो 90 है, यानी नाइन टेन ज़ा नाइन्टी, यानी 9 बार सिंबल बनाएंगे। और डी वाले में आपका 40 है, यानी टेन फोर ज़ा फोर्टी, तो 10 का जो सिंबल है वो 4 बार बनाएंगे। ई वाले में इसी तरह से 60 है तो 6 बार बनाएंगे। यानी आप समझ रहे हो ना, जैसे हम डी वाले की बात करें तो 40 है, एक सिंबल का मतलब अभी ऊपर हमने डिनोट किया और क्वेश्चन में भी दिया है कि 10 है, यानी 10, फिर ये 10 20, फिर ये 10 30, फिर ये 40। तो ये हमारा pictograph कंप्लीट हो गया। अब जो क्वेश्चन पूछा है वो हम कर लेते हैं। ए वाले में क्या कह रहा है, how many symbols represent animals in village E. तो village E की बात कर ले कितना सिंबल है, 1 2 3 4 5 6। तो इसके आंसर में आप लिखोगे 6 symbols represent animals of village E. B वाला है which village has maximum number of animals. तो मैक्सिमम किसका है, देखो सबसे ज्यादा सिंबल किसका बना है, जो आगे तक जा रहा है बिल्कुल, ये बी का। Village B has maximum number of animals. C वाले पूछ रहा है which village has more animals, village A और village C, यानी इन दोनों में आपको बताना है कि ए में ज्यादा है कि सी में ज्यादा है। तो ए में कितने सिंबल है आपके, ये गिन लो 8 है, और सी में आपका ये 9 है। तो इसका आंसर आप क्या लिखोगे, village C has more animals than village A. तो ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन हमारा हो गया। Question number 2, total number of students of school in different years is shown in the following table. तो किसी स्कूल में टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं ईयर वाइज आपको दिया हुआ है। जैसे 1996 में टोटल 400 स्टूडेंट थे, 98 में इतने थे, इस तरह से पूरा दिया हुआ है। ए वाले में कह रहा है prepare a pictograph of students using one symbol, यानी एक सिंबल ये बनाओगे तो ये रिप्रेजेंट करेगा 100 स्टूडेंट्स को, यानी एक ये सिंबल का मतलब ये है कि 100 स्टूडेंट को दिखाया गया है। और फिर आपको ये आंसर जो नीचे पूछा गया उसको देना है। तो चलिए टेबल बना लेते हैं। तो इस तरह टेबल बना लोगे, पहले कॉलम में ईयर आपको लिख लेना है, दूसरे कॉलम में आपको नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लिख लेना है, फिर एक सिंबल क्या रिप्रेजेंट कर रहा है उसको भी आपको साइड में दिखाना है कि एक ये सिंबल जो बना होगा इसका मतलब होगा 100 स्टूडेंट, अब देखो 1996 में कितने स्टूडेंट है? 400 स्टूडेंट है, और एक स्टूडेंट को दिखाना है तो उसके लिए हम एक सिंबल ही बनाएंगे। 400 दिखाना है, इसका मतलब 100 प्लस 100 प्लस 100 प्लस 100, तो 1 2 3 4, यानी 4 सिंबल हम बनाएंगे। तो ये हमने 4 सिंबल बना दिए। तो जो भी इस टेबल को देखेगा वो देख के आइडिया लगा लेगा कि एक सिंबल का मतलब 100, तो 100 प्लस 100 प्लस 100 प्लस 100 आपका 400 हो गया, यानी टोटल 400 स्टूडेंट है। अब 1998 की बात कर लेते हैं, 535, इसको कैसे दिखाएंगे? एक सिंबल 100 स्टूडेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी अगर हम 5 बनाएंगे तो इसका मतलब होगा 500, अगर हम 6 बनाएंगे तो इसका मतलब होगा 600। तो एक काम इसमें हम ये करते हैं कि जो भी हमारा सिंबल दिया है उसका आधा भी बना सकते हैं। जैसे मान लो एक सर्किल हमको ये सिंबल दिया है, इसका मतलब 100 है, तो 50 के लिए इसका हम आधा ही बनाएंगे, इतना बना सकते हैं, इससे ज़्यादा छोटा नहीं कर सकते। तो ये जो सिंबल हमको दिया है इसका भी आधा हम बना देते हैं। तो ये जैसे हमारा ये बना है, आधा आप किसी भी तरह से शो कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको ऐसे बीच से काट दें तो ये मर जाएगा, लेकिन उससे हमारा मतलब नहीं है। ये वाला हिस्सा जो है इधर का, ये पूरा हटा देते हैं। बाकी कुछ लोग इस तरह ही बनाते हैं कि सर रहने देते हैं, बाकी उसका एक हाथ उड़ा देते हैं और एक पैर उड़ा देते हैं। तो एक हाथ एक पैर से वो क्या ही कर लेगा, तो सर भी उड़ा देते हैं। तो अगर इस तरह से हम करें कि 500 ये हमारा हो गया, इसके बाद आधा सिंबल बना दें, तो पूरे का मतलब 100, आधे का मतलब 50, यानी 500 प्लस 50, तो ये 550 हो जाएगा। आपको सर ये 535 है, 550 नहीं है, तो इससे छोटा हम नहीं दिखा सकते। अब हमारे पास दो ही रास्ता है, या तो हम 500 दिखाएं या फिर हम 550 दिखाएं। तो जो हमको चाहिए 535, वो किसके करीब है? 500 के ज़्यादा करीब है कि 550 के ज़्यादा करीब है? 500 बनाने के लिए हमको 35 कम करना पड़ेगा और 550 बनाने के लिए 15 ऐड करना पड़ेगा, यानी ये 550 से ज़्यादा करीब है। तो यहाँ पर एग्जैक्ट हम नहीं शो कर पाते, अप्रोक्सीमेट हम दिखाते हैं, यानी लगभग कितना आएगा। तो 535 हम नहीं दिखा सकते, लेकिन उससे करीब से करीब हम क्या दिखा सकते हैं वो हमको दिखाना है। तो 550 दिखा सकते हैं। उसके लिए देखो 550 का मतलब 500 प्लस 50, तो 5 पूरी पूरी फिगर बनाएंगे और लास्ट वाली आधी बनाएंगे, तो वो 550 हो जाएगा। तो चलिए इसको बना लेते हैं। तो ये 5 फिगर बन गए, इसका मतलब 500, और 50 और बनाना है, तब इसका आधा बना देंगे, यानी आधा सर, और यार पेट तो रहेगा ही, वरना हाथ पैर लगे कहाँ। तो एक ये पैर हो गया और एक ये हाथ हो गया। तो इन सब का मतलब 100 100 है और लास्ट वाला 50 है, तो इसको ऐड कर लो तो आपका 550 आ जाएगा। तो करीब से करीब हम यही दिखा सकते हैं। अब 2000 में देखो 472, इसको कैसे दिखाएंगे? तो देखो या तो हम 400 दिखा सकते हैं या 500 दिखा सकते हैं, आधा कर देंगे तो 450 भी दिखा सकते हैं। तो 472 किसके बीच में आएगा? 450 और 500 इसके बीच में आएगा। किससे करीब पड़ेगा? 450 में हम 22 ऐड कर दें तो 472 आ जाएगा, और इसमें हमको 28 ऐड करना पड़ेगा तब ये 500 बनेगा, यानी 450 ज़्यादा करीब है तो 450 ही दिखा देते हैं। 450 कैसे दिखाएंगे? 4 आपका पूरा पूरा सिंबल बनेगा और लास्ट वाला आधा बनेगा, तो ये हमारा बन गया। अब 2002 इसका तो बना ही सकते हो, देखो 600 है, यानी 6 सिंबल बनेगा।
तो ये हमारा बन गया। और फिर 2004 623, तो या तो 600 दिखा सकते हैं या 650 दिखा सकते हैं। तो 623 किसके करीब है, 600 से ज़्यादा करीब है, तो ये हमने 6 सिंबल बना दिया। अब आप कहोगे NCERT में जो आंसर दिया उसमें लास्ट में हाफ भी बनाया है, तो वो आपका गलत दिया है। राउंड ऑफ का जो रूल होता है वो नियरेस्ट का देखा जाता है कि जैसे हमारा ये 623 था ना, तो या तो हम 600 दिखा सकते थे या 650 दिखा सकते थे। तो देखा जाएगा 623 किसके करीब है, तो ये 600 के ज़्यादा करीब है, इसीलिए 600 ही दिखाएंगे। तो रूल तो आपका ये है, बाकी आपकी मर्जी, जो सही है वो मैंने आपको बता दिया कि ये बस इतना बनेगा। तो इतना करने के बाद हमसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है ए वाले में, how many symbols represent total number of students in year 2002। 2002 में कितना सिंबल है, 1 2 3 4 5 6, 6 symbol represent total number of students in the year 2002। B वाला है how many symbols represent total number of student for the year 1998। तो 1998 में कितना है, 1 2 3 4 5, तो 5 तो पूरा है और एक आधा। तो बी वाले में आप लिखोगे 5 complete and 1 incomplete symbols represent total number of student for year 1998। तो ये सेकंड का ए वाला पार्ट हमारा हो गया। अब इसका बी वाला देखते हैं, prepare another pictograph of a student using any other symbol. अब दूसरा सिंबल आप यूज कर सकते हो, ईच रिप्रेजेंटिंग 50 स्टूडेंट्स। तो इस बार आपको जो सिंबल यूज करना है वो 50 स्टूडेंट को रिप्रेजेंट करेगा। तो चलिए इसको बना लेते हैं। तो बी वाले के लिए भी इस तरह से आप टेबल बनाओगे। यहाँ पर हम दूसरा सिंबल यूज़ कर लेते हैं। चलो हाथ पैर ना बनाकर सिर्फ फेस बना देते हैं। तो ये रिप्रेजेंट करेगा 50 स्टूडेंट्स को। तो टोटल 400 स्टूडेंट हैं, एक सिंबल बनाएंगे तो उसका मतलब है 50। कितने सिंबल बनाए इसको निकालने के लिए सिंपल क्या है, हमको डिवाइड करना पड़ेगा। अब पिछले वाले में 100 था तो वो आसानी से हो गया था, वरना उसको भी आप जैसे 400 को 100 से डिवाइड करोगे तो 4 आएगा। तो हमने 4 सिंबल बनाए थे। यहाँ पर 400 को हम 50 से डिवाइड करेंगे, क्योंकि अब एक सिंबल का मतलब 50 है। तो 0 से 0 चला गया, 5 8 ज़ा 40, यानी 8 सिंबल हमको बनाना है। तो ये हमारा बन गया। 1998 में 535 है, यानी 535 को हम 50 से डिवाइड करेंगे तो 50 को अगर 10 से मल्टीप्लाई कर दें तो आपका 500 आ जाएगा, और अगर 11 से मल्टीप्लाई कर दें तो 550 आ जाएगा। यानी 10 सिंबल बनाएंगे तो वो 500 होगा, उसका मतलब 11 बनाएंगे तो 550 होगा। अब यहाँ पर सिंबल को हाफ हम कर सकते हैं, यानी 10 सिंबल हम पूरा पूरा बनाएं और लास्ट वाला आधा बना दें, तो उस आधे का मतलब क्या होगा भाई, फुल का मतलब 50 तो आधे का मतलब 25। इसका मतलब हम 500 और 550 के बीच में यानी 525 को भी दिखा सकते हैं। तो 535 किसके किसके बीच में आएगा, 525 और 550 इसके बीच में आएगा। तो 535 किसके ज़्यादा करीब है, 525 के कि 550 के? तो 25 के ज़्यादा करीब है, बस 10 कम कर दो तो 525 हो जाएगा, और 15 ऐड करना पड़ेगा तब ये 550 बनेगा। यानी हम 525 दिखाएंगे। 525 कैसे दिखाएंगे, देखो 500 दिखाने के लिए तो 10 पूरे पूरे सिंबल बनाएंगे और लास्ट वाला जो आधा बनाएंगे उसका मतलब होगा 25। तो ये 525 इस तरह से हो जाएगा। तो 10 पूरा सिंबल और एक आधा सिंबल, तो ये 10 पूरा सिंबल हमने बना दिया। आधे के लिए क्या बनाएंगे, पहले तो आधी खोपड़ी बनाओ, एक आंख बनाओ, नाक तो बनाना ही पड़ेगा, आधा मुंह बनाओ, बस हो गया। अब 2000 में देखो 472 है, तो 470।
को हम 50 से डिवाइड करेंगे, यानी 50 का अगर टेबल पढ़ें, फाइव एट ज़ा फोर्टी, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, यानी अगर हम नाइन फिगर बनाएंगे तो इसका मतलब होगा 450, और 10 फिगर बनाएंगे तो इसका मतलब होगा 500। भाई 50 को 10 से मल्टीप्लाई करोगे तो 500 होगा, 9 से मल्टीप्लाई करोगे 450 होगा। इस तरह से आप आइडिया लगा सकते हो। तो 472 इसके बीच में आएगा। अब आधा सिंबल बनाकर इसके बीच का नंबर भी हम शो कर सकते हैं। जैसे 9 पूरी पूरी फिगर बनाए और लास्ट वाली आधी बनाए तो उस आधी का मतलब होगा 25। तो 450 और 25 इसका मतलब 475। तो देख सकते हो 472 475 के ज़्यादा करीब है, इसका मतलब हम 475 दिखा देंगे। वैसे तो हमारा जो नंबर ऑफ स्टूडेंट है वो 472 है, लेकिन 472 हम नहीं दिखा सकते क्योंकि फिगर को हम कैसे काटेंगे, कैसे छोटा करेंगे, तो ज़्यादा से ज़्यादा हम आधा ही करते हैं, उससे कम भी किया जा सकता है, लेकिन आपको भी आधा ही सिखाया गया है। तो आधा करके हम 475 दिखा सकते हैं। उसके लिए 9 पूरा सिंबल बनाएंगे और लास्ट वाला आधा। तो 9 पूरा सिंबल बनाए तो 450 हो गया और लास्ट वाला आधा बनाए तो ये 25 हो गया, क्योंकि फुल का मतलब 50 था, तो ये 475 हो गया। इस तरह से हम बना देते हैं। तो ये 9 पूरा पूरा सिंबल बन गया, एक आंख एक नाक आधा मुंह। अब 2002 में 600 है, भाई 600 को आप 50 से डिवाइड कर दो, 0 0 चला गया, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, यानी 12 सिंबल आपको बनाने हैं। तो ये तो पूरा पूरा बन जाएगा आपका। तो ये हमारे 12 सिंबल बन गए। अब 2004 में देखो 623, तो 600 तक तो हमने बना लिया कि 12 सिंबल बनाना पड़ेगा, यानी 12 सिंबल का मतलब 600 है। अगर 13 सिंबल बनाएंगे इसका मतलब 50 और जोड़ दो, क्योंकि एक सिंबल का मतलब 50 है, तो 650 हो गया। सिंबल को आधा करके हम 25 भी शो कर सकते हैं, यानी 12 पूरा पूरा और उसके साथ एक आधा हम ले लें तो इसका मतलब आपका होगा 625। हमको क्या दिखाना है 623, तो 623 625 के करीब है, तो हम दिखा सकते हैं इसको, यानी हम 625 दिखा देंगे। तो 625 का मतलब है 600 प्लस 25, तो 600 के लिए 12 सिंबल बनाएंगे पूरे पूरे, और एक सिंबल मतलब 50, तो 25 किससे दिखेगा, आधा सिंबल से, तो 12 पूरे पूरे और लास्ट वाला आधा सिंबल बनाएंगे। तो ये हमारा बन गया। अब इसमें आपसे क्या पूछा है, which pictograph do you find more informative, तो कौन से pictograph आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, यानी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे रहा है। तो बी वाला ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, कैसे है पहले मैं आपको ये आंसर लिखा देता हूँ, उसके बाद एक्सप्लेन कर दूंगा। Second pictograph is more informative, तो दो pictograph जो हमने बनाया था दूसरा वाला ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो या पॉज करके नोट डाउन कर सकते हो। तो ये इसका फाइनल आंसर हो गया। अब आपको मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ।
आप में से कुछ लोग बुक्स के बारे में मुझसे पूछ रहे थे, तो मैं Oswaal Books को सजेस्ट करूंगा। इसको मैंने देखा है और इससे पढ़ के आप अच्छा स्कोर कर सकते हो, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी चीजें हैं, जैसे रिवीजन नोट्स हो गया, इस तरह के माइंड मैप्स आपको मिल जाएंगे, जो इन टेक्स्ट क्वेश्चंस होते हैं जैसे ट्राइदीज वगैरह, उसके डिटेल सोल्यूशन आपको यहाँ मिल जाएगा, और एक्सरसाइज के क्वेश्चन के सोल्यूशन, NCERT एग्जाम्पल जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको यहाँ मिल जाएंगे। फिर जो लेटेस्ट सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग जो कॉम्पिटेंसी या क्रिटिकल थिंकिंग बेस्ड क्वेश्चन है वो आपको यहाँ मिल जाएंगे, जैसे कि पैसेज बेस्ड क्वेश्चन हो गए। ठीक है, तो अगर आपको परचेज करना है तो लेटेस्ट एडिशन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से क्लिक करके अमेजन पे डायरेक्ट हो जाओगे, वहां से परचेज कर सकते हो।
तो देखो पहले वाले pictograph में अगर एग्जैक्ट वैल्यू लिखूं तो 1996 में 400, फिर 98 में 535, फिर 472, 600, 625, ये ठीक है। अब जो ये टेबल देखेगा यानी ये pictograph देखेगा उसको क्या पता चलेगा, वो देखेगा एक सिंबल का मतलब है 100 स्टूडेंट, यहाँ कितना बना है 1 2 3 4, इसका मतलब 400 स्टूडेंट है।
ठीक है, ये पता चलेगा। तो ये तो बिल्कुल सही है। 98 की बात कर लें तो इसको देख के कहेगा ये 100, 200, 300, 400, 500 और ये आधा है तो उसका मतलब 550 होगा। तो इससे इसको पता चलेगा कि ये 550 है, जबकि एक्चुअली में 535 था। तो एरर कितने का आ रहा है, गड़बड़ी कितने की हो रही है कि है तो 535, लेकिन pictograph देख के क्या पता चल रहा है कि 550 है। तो 550 माइनस 535 करेंगे तो 15, यानी एरर आपका 15 का आ रहा है कि 15 एक्स्ट्रा उसको दिख रहा है, जबकि 15 कम है इससे। बाकी 2000 में देखो 100, 200, 300, 400 और ये 50, यानी इसको लगेगा ये 450 है, जबकि एक्चुअली में 472 है। ये सारी चीज़ें आपको लिखनी नहीं, मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूँ, आंसर तो बस वो हो गया। तो एक्चुअल में 472 है, pictograph देख के पता चल रहा है कि 450 है। एरर कितने का आ रहा है, 472 में से 450 माइनस कर दो, बड़े में से छोटा माइनस कर दो, तो आपका आएगा 22, यानी pictograph में 22 कम दिखा रहा है, एक्चुअली में 22 ज़्यादा है। 2000 की बात कर लें, 100, 200, 300, 400, 500, 600, तो 600 है और 600 दिखा भी रहा है, तो सही है ये, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 2004 की बात कर लें, 100, 200, 300, 400, 500, 600, तो pictograph देख के पता चल रहा है कि टोटल 600 स्टूडेंट है, जबकि एक्चुअल में 625 है, यानी यहाँ पर एरर कितने का आ रहा है, 25 का, सॉरी ये 23 था, ये आपका लास्ट वाला 23 था। तो यहाँ पर एरर कितने का आ रहा है, 23 का, यानी एक्चुअल में 623 है, आंसर में 600 दिखा रहा है, यानी 23 कम दिखा रहा है। तो आपको एरर पता चल गया, तीन ईयर में हमको एरर देखने को मिल रहा है, एक में 15, एक में 22, एक में 23। अब दूसरे वाले pictograph में हम देखें भाई, जिसमें एरर, जिसमें गलती कम होगी वो ज़्यादा बेस्ट होगा कि नहीं, यानी उसमें ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हमको देखने को मिल रही है। तो यही तीन जिसमें एरर आ रही है, दूसरे वाले का भी हम कंपेयर कर लेते हैं, यानी 98, 2000 और 2004। तो सारा हमको देखने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर एक सिंबल का मतलब 50 स्टूडेंट है, 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500 और ये आधा यानी 525। तो ये दिखा रहा है 525, जबकि एक्चुअल में 535 है, यानी कितना कम दिखा रहा है, 10 कम दिखा रहा है, तो 10 का एरर आ गया, गड़बड़ी आ गई। 2000 वाले में देख लो, 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450 और ये आधा यानी 475, 475। एक्चुअल में कितना है, 472 है, 475 हमको देखने को मिल रहा है pictograph में। इसका मतलब इसमें तीन एक्स्ट्रा है, तीन का एरर दिखा रहा है। फिर लास्ट वाला देख लेते हैं, 100, 200, 300, 400, 500, 600 और ये आधा यानी 625, तो ये 625 दिखा रहा है। एक्चुअल में 623 है, एरर कितने का आ रहा है, 625 में 623 माइनस कर दें तो आपका 2 आएगा, यानी यहाँ दो ज़्यादा दिखा रहा है pictograph में। अब खुद देखो, दोनों को कंपेयर करो, किसमें गड़बड़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है, किसमें कम देखने को मिल रही है। जिसमें कम गड़बड़ी होगी यानी उसमें ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हमको दी गई है, तभी गलती कम हो रही है। यहाँ देखो 15, 22, 23 है और इधर 10, 3 और 2 है, एरर कम हो गया ना, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हमको दी होगी तो गलती हमारे पास कम होगी। तो ये है मामला। इसीलिए जो सेकंड वाला pictograph है वो ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। जितनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हमारे पास होगी उतना अच्छा हम pictograph बना सकते हैं, ये चीज़ याद रखना। तो ये क्वेश्चन हो गया और इसी के साथ ये एक्सरसाइज भी हो गई। एक्सरसाइज और ट्राई के सोल्यूशन देखना है तो मेरी वेबसाइट है ई स्टडी वाला डॉट कॉम, वहाँ विजिट कर सकते हो। मेरा WhatsApp Channel है, उसको भी आप फॉलो कर लो ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। आपका नाम और फ़ोन नंबर किसी को भी विजिबल नहीं होगा।
कि और वीडियोस अगर आपको देखनी है तो इस तरह से आपका मोबाइल होगा, वीडियो चल रही होगी, पहले आप वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नीचे आपको मोर लिखा होगा वहाँ क्लिक करना है, फिर यहाँ भी आपको मोर लिखा है यहाँ भी क्लिक करना है, स्क्रॉल डाउन करोगे तो ये आपका ये पूरा डिस्क्रिप्शन है, तो इसके अंदर आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, ठीक है, साइंस मैथ इस तरह से। तो जिस चैप्टर की वीडियो आपको देखनी है उस चैप्टर का नाम लिखा हो, उसके साथ एक लिंक होगा साइड में या नीचे, उस पर आपको क्लिक करना है, तो उस चैप्टर की प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी और सारी वीडियो वहाँ से उस चैप्टर की देख सकते हो। Okay, thank you.